दोस्तों आपने हैं अक्सर देखा होगा कि किसी भी धार्मिकार या पूजा-पाठ के शुरू होने के पहले पुरोहित या पंडित हमें संकल्प लेने को कहते हैं लेगिन क्या आप जानते हैं कि ये संकल्प क्या है और क्या है इसके पीछे का महत्व दोस्तो पूर्ण श्रद्दा आत्म विश्वास और एकादरता के साथ किसी भी शुवकार या पूजा पाठ या कर्मकार्ड को करने वाली धार्ण शक्ति का नाम ही संकल्प है और ऐसा माना जाता है कि पूजा पाठ हो यग्यो या दान इन सब के पुन्यफल प्राप्त होते हैं जब वो पून्य संकल्प के द्वारा किये गए हो और इसमें कोई भी संदे नहीं या अज तक जितने भी कारसिद्ध हुए है उसमें व्यक्ति की साधना और संकल्प शक्ति का बहुत बड़ा योगदान रहा है क्योंकि एक संकल्प व्यक्ति ही किसी भी प्रकार की सिंदी का हकदार होता है और अपनी लक्ष को पाने की योगता रखता है और वो जिस भी कारक को अपने हाथ में लेता है उसे पून्य निष्ठा के साथ अडिग होकर प्राप्त करता है इसलिए आप भी अपने जीवन मे संकल प्ले और अपने लक्ष के रास्ते में द्रण रहें फिर देखे आपको लक्ष प्राप्ती से कोई भी नहीं रोग सकता